Welcome back to our YouTube channel trading with Priyanka Kashyap. अगर आप अपनी चार्ट एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट आवर्स के दौरान जो कुछ भी बनता है वो सब कुछ हम आपको अपडेट कर देते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि मॉर्निंग में हमने आपको सभी इंडेक्सेस के इंपॉर्टेंट लेवल हमने आपको यहाँ पर बता दिए थे। Then उसके बाद हमने आपको यहाँ पर मॉर्निंग में एक पुट पोजीशन दी थी सेंसेक्स की, क्योंकि मार्केट ने आज यहाँ पर गैप डाउन ओपन दी थी, तो उसके बाद हमने आपको एक पुट पोजीशन यहाँ पर दी थी। और आप देख सकते हैं कि उसने थ्री एटी से यहाँ direct four to five twenty का हाई लगाया है। निफ्टी में हमने आपको बता दिया था कि वन डे टाइम फ्रेम पर हेड एंड शोल्डर पैटर्न हमारा बना और उसकी नेकलाइन यहाँ से ब्रेक हो चुकी है, बट ये डाउन साइड भी आज यहाँ पर होल्ड होनी ज़रूरी थी, बट इसने यहाँ पर सिर्फ गैप डाउन ओपन होने के बाद इसने यहाँ से हमें अपसाइड मूव दिया है। Then उसके बाद fin nifty में मैंने आपको बता दिया था कि twenty three thousand seven hundred important resistance level, अगर ये ब्रेक हुआ तो then यहाँ से हमारा अपसाइड मूव आ सकता है। और उसके बाद जब ये लेवल हमारा यहाँ से ब्रेक हुआ था then fin nifty में आपको पता ही है कि आज हमारा twenty three thousand nine hundred का यहाँ पर अपसाइड इसने मूव दिया, यानी टू हंड्रेड पॉइंट का हमें यहाँ से अपसाइड मूव देखने को मिला था। Then इसी के बेसिस पर हमने अपने यहाँ पर कुछ ट्रेड्स को लिया था। उसके बाद की बात करें तो उसी के बेसिस पर मैंने आपको एक कॉल पोजीशन यहाँ पर दी थी, जब सेवन हंड्रेड के अपसाइड हमारी यहाँ पर fin nifty होल्ड हुई थी वन फोर्टी वन पर, और डायरेक्ट आप यहाँ देख सकते हैं वन सेवेंटी फाइव का इसने यहाँ पर हाई लगाया है। Then उसके बाद की बात करें तो उसी के बेसिस पर हमने यहाँ पर अपनी ट्रेड ली थी। fin nifty में मैंने आपको बताया था कि फिफ्टीन मिनट में हमारा यहाँ से evening star candlestick pattern बना है, बट यहाँ पर अंदर प्रीमियम में जिस तरीके से एंट्री आनी थी वहाँ पर वो हमारी मार्केट ने अपसाइड ही अगेन यहाँ पर मूव दिया था, आप खुद यहाँ पर देख सकते हैं। बैंक निफ्टी में भी मैंने आपको बता दिया था कि फिफ्टी टू थाउजेंड का अपसाइड होल्ड होने पर यहाँ पर अगेन आपका अपसाइड मूव आएगा। और जब ये लेवल हमारा ब्रेक हुआ था, क्योंकि हमारे लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा था यहाँ पर काफ़ी टाइम से, और आज इसका हमें यहाँ से ब्रेकआउट देखने को मिला है, यानी जो हमारा हैमर पैटर्न बना था हमारा बैंक निफ्टी में वीकली टाइम फ्रेम पर, आज हमारा वो अच्छे से यहाँ पर एक्टिव हो चुका है। तो नेक्स्ट वीक आपको बैंक निफ्टी में एक अपसाइड मूव देखने को मिलेगा। कुछ स्टॉक्स भी हमने आपको यहाँ पर रेकमेंड किए थे, then उसी के बेसिस पर मैंने आपको अगेन फिर से यहाँ पर कॉल पोजीशन दी थी, जो हमने आपको यहाँ पर लेवल्स बताए थे। और बैंक निफ्टी में आप देख सकते हैं कि बावन हज़ार का लेवल ब्रेक होने के बाद वन थर्टी पॉइंट यहाँ से अप थी, यानी जो कुछ भी मार्केट आवर्स के दौरान बनता है वो सब कुछ हम आपको अपडेट कर देते हैं। चलिए फिर अब शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो की और देखते हैं कि आप यहाँ पर कल को Bankex में कैसे ट्रेड करेंगे। Bankex की जो हमारे यहाँ पर एनालिसिस रहेगी वो बिल्कुल यहाँ पर सिंपल है, क्योंकि आप खुद यहाँ पर देख सकते हैं कि लास्ट वीक हमें यहाँ पर सपोर्ट से ही हमें यहाँ पर एक हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न की फॉर्मेशन देखने को मिली थी। और मैंने आपको लास्ट वीक भी बताया था अगर इसके अपसाइड यहाँ पर कैंडल होल्ड हो गई तो आपको यहाँ से फिर अपसाइड मूव नजर आएगा। और आप देख सकते हैं कितनी बुलिश कैंडल यहाँ पर बनी है और इसकी क्लोजिंग भी हमारी हैमर कैंडल स्टिक के पैटर्न के अपसाइड यहाँ पर हो चुकी है। तो आप इसमें यहाँ पर अपनी अपसाइड के लिए पोजीशन को बनाकर चल सकते हैं, क्योंकि जो फिफ्टी नाइन थाउजेंड का जो लेवल था हमारे लिए स्ट्रॉन्ग यहाँ पर पहले रजिस्टेंस था।
और ये लेवल हमारे लिए यहाँ पर रजिस्टेंस बना हुआ था, तो फ्राइडे को इस लेवल का भी यहाँ से ब्रेकआउट यहाँ पर हमें देखने को मिला है और अपसाइड यहाँ पर कैंडल हमारी होल्ड भी हुई है। और आप देखें तो सारे बैंक्स के यहाँ पर जो रिजल्ट आए हैं वो भी यहाँ पर काफ़ी अच्छे हैं। तो आपको यहाँ पर मंडे को यहाँ पर गैप अप भी नज़र आपको आ सकता है। अगर फ्राइडे का हाई ब्रेक हो गया तो आपको डायरेक्ट यहाँ पर वन थाउजेंड पॉइंट का मूव डेफिनेटली यहाँ पर Bankex में निकल कर आएगा, क्योंकि इसका जो टारगेट हमारा फिर रहेगा वो सिक्सटी वन थाउजेंड ही हमारे लिए यहाँ पर निकल कर आएगा नेक्स्ट वीक के लिए। क्योंकि अगर मैं इसके डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट पर भी आपको दिखाऊं तो आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं कि ये हमारे यहाँ पर कंसोलिडेशन बनी हुई थी 58,000 से 59,000 के बीच में, यानी 1000 पॉइंट की हमारी यहाँ पर जो कंसोलिडेशन रेंज थी इसका ब्रेकआउट हमें यहाँ से अपसाइड देखने को मिला और कैंडल भी यहाँ पर अप होल्ड हो चुकी है। अगर फ्राइडे का हाई ब्रेक हो गया तो फर्स्ट टारगेट 60,000 रहेगा और then जो सेकंड टारगेट हमारा रहेगा वो 61,000 यहाँ पर रहेगा। तो बिल्कुल सिंपल एनालिसिस है इसकी कि आपको यहाँ पर अपनी सी साइड की पोजीशन को बनाकर चलना है। अगर मार्केट थोड़ा आपको डाउन साइड भी मिलती है, जो भी आगे हम आपको सपोर्ट बताएंगे, अगर वहाँ पर भी आपको मार्केट मिलती है तो आप अपनी यहाँ से अगेन अपनी बाइंग पोजीशन को बनाकर चलेंगे। कोई न्यूज़ ही अगर मार्केट में आ गई तो अलग बात है, अदरवाइज जो Bankex का सिनेरियो है वो यहाँ पर सिर्फ अप साइड का हमें यहाँ पर शो हो रहा है। तो चलिए फिर इसके अब इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस और सपोर्ट के बारे में जान लेते हैं कि आपके लिए क्या रहेंगे। लिए जो यहाँ पर सबसे पहले इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस का काम करेगा वो हमारा फ्राइडे का हाई है, यानी 59,444 का। उसके बाद रहेगा 59,708 का, then 60,000 का और उसके बाद 60,227 का और then 60,000 यहाँ पर 400। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हमारे रजिस्टेंस काम करेंगे मंडे को। अगर यहाँ पर अपने सपोर्ट की बात करें तो सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 59,000 का। यहाँ पर अगर अगेन मार्केट आपको इस लेवल पर मिलती है तो ये आपके लिए बेस्ट ट्रेड रहेगी, क्योंकि यही हमारे लिए प्रीवियस सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ पर रजिस्टेंस का हमारा काम कर रहा था। तो मार्केट इस लेवल को यहाँ से रीटेस्ट कर सकती है। तो यहाँ पर अगर मार्केट मिले या कोई कंसोलिडेशन हो या फिर कोई बुलिश पैटर्न हमारा यहाँ से बने 15 मिनट में या 30 मिनट में, तो यहाँ से आप अपनी अगेन अपसाइड के लिए पोजीशन को बनाकर चल सकते हैं। और अगर अपने यहाँ पर फिर अगेन सपोर्ट की बात करें तो वो रहेगा हमारा 58,760 का, then 58,492 का और then 58,186 का। और लास्ट जो हमारा सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो 58,000 का हमारा है। अगर ये हमारा यहाँ से ब्रेक हो जाता है 58,000, क्योंकि जो ये रेंज है हमारी 58,000 से लेकर 57,800 की, यानी 200 पॉइंट की ये रेंज है, ये आपके लिए सबसे ज़्यादा यहाँ पर डिमांड जोन का काम करेगी। अगर ये डिमांड जोन हमारी यहाँ से ब्रेक होगी तो then आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छी सेलिंग देखने को मिलेगी, यानी 57,000 तक का भी टारगेट आपको यहाँ पर शो हो सकता है। थाउजेंड पॉइंट का मूव आपको यहाँ पर डाउन साइड मूव आपको नजर आ सकता है, बट अभी हमारा यहाँ पर कोई सिनेरियो नहीं है कि यहाँ से मार्केट हमारी डाउन साइड आएगी। तो आपको बस ही अगर ये सपोर्ट मैंने आपको जो बताई है, अगर मार्केट यहाँ पर अगेन आपको मिलती है तो आपके लिए बेस्ट ट्रेड रहेगी।
अगर यहाँ से गैप अप ही ओपन हो जाती है तो आपको एक प्राइस एक्शन के बेसिस पर अपनी मॉर्निंग में यहाँ पर ट्रेड बनाकर चल सकते हैं। वैसे तो सबको साथ के साथ हम आपको अपडेट कर ही देंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी तो please subscribe my YouTube channel और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.